हेलो गाइस, जय हिंद और आपका हमारे चैनल में स्वागत है। देखिए, बहुत मोस्ट अवेटेड क्वेश्चन है, आपको पता है जो आपकी यूपी सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी है वो तो जुलाई में आनी आनी है, तकरीबन तकरीबन हंड्रेड परसेंट बात सच है ये। और मैं आपको पहले ही बता चुका था कि आपकी जुलाई में वैकेंसी आएगी। इसमें बहुत बड़ा डाउट है बच्चों को कि एग्ज़ाम कब तक होगा, एग्ज़ाम की पॉसिबिलिटी कब तक है, क्योंकि आपको पता है एग्ज़ाम सितंबर में होगा, अक्टूबर में होगा, नवंबर में होगा। ये बिल्कुल मैं आज क्लियर कट करने वाला हूँ पूरी उसके साथ में, प्रूफ के साथ में। दूसरी बात दोस्तों, आज जो बात हुई थी इसकी, जो आपने सुना होगा जागरण जोश का, आप सभी कोई भी जागरण जोश की साइट खोल के देख सकता है, उसमें एक आर्टिकल था तेरह जुलाई का, उन्होंने कहा था कि आपकी सोलह जुलाई को वैकेंसी आ जाएंगी, बट सोलह जुलाई आपको पता है आज है और शाम को नौ बजे तक इनके इंतज़ार करना है, नौ पी एम तक, ठीक है भाई। तो उन्होंने जो उनको फ़ोन मिलाया गया था और जो उन्होंने कहा था कि हमें सचिवालय से इनपुट मिला है वो, तो उसकी रिकॉर्डिंग मैं चैनल पे आपको डाल दूंगा, अगर आपको चाहिए तो फेसबुक पर, Telegram पर, हर जगह हम डाल देंगे। हमारा चैनल पे एक ग्रुप है यूपी पुलिस इक्यावन हज़ार और यूपी सब इंस्पेक्टर वाला, उसमें बावन हज़ार के करीब लोग जुड़े हुए हैं, तो मैं वहाँ पर भी इस वीडियो को डाल दूंगा। तो सबसे बड़ी बात एग्ज़ाम, देखो जुलाई में तो आपकी आनी आनी है वैकेंसी, अगर जागरण जोश के अनुसार सोलह जुलाई को आ जानी है, पर अगर आज भी नहीं आई वैकेंसी तो ये तो बात हंड्रेड परसेंट है कि आनी तो आपकी जुलाई में है। जुलाई में कोई भी नहीं इसको रोक सकता, जुलाई के एंड तक आपको इसके फॉर्म देखने को मिलेंगे मिलेंगे नो डाउट। अगर कोई न्यूज़पेपर भी ना कहें जुलाई में तो फॉर्म आने ही आने हैं। दूसरी बात करें इसकी एग्ज़ाम की, एग्ज़ाम बहुत बड़ा डाउट है। मैंने आपको जो वीडियो थी पहले जब बनाई थी, अब से दस दिन, दस या बारह दिन पहले, उसमें मैंने आपको ये कहा था कि सितंबर के एंड तक आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है ना। तो उसके बाद में बड़े क्वेश्चन आए कि सर ठीक है आप कह रहे हो, क्योंकि पिछले यूपी जो यूपी भर्ती बोर्ड है उन्होंने ये सब पहले करके दिखाया है कि चालीस से पैंतालीस दिन के अंदर अंदर यूपी यूपी पुलिस के, ये तो बल्कि यूपी सब इंस्पेक्टर में तो दस से बारह लाख ही फॉर्म भरे जाएंगे। उन्होंने यूपी कांस्टेबल के जो उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ की भर्ती है उसका पेपर कराया है, जिसमें बाईस से तेईस लाख बच्चे थे, ठीक है ना, बाईस से तेईस लाख बच्चे थे। इसमें से कुल जो यूपी सब इंस्पेक्टर दस से बारह लाख फॉर्म भरे जाएंगे। तो जब उन्होंने चालीस से पैंतालीस दिन में करके दिखाया है तो ये भी कर सकती है। तो भाई देखो, सबसे बड़ी बात एक चीज़ हम भूल गए उस वीडियो में बताना, जो पहले कंडीशन थी, पहले क्या था, पिछली बार ना तो कोरोना था और ना ही कुछ था, और अंकित रोजगार विद अंकित के जी, जो अंकित भाटी जी, अंकित सर के चैनल पर एक वीडियो आई है, उन्होंने बिल्कुल एक बात बहुत ही अच्छी कही है कि उनचास हज़ार पाँच सौ अड़सठ का चालीस से पैंतालीस दिन के अंदर अंदर एग्ज़ाम इसलिए हो गया क्योंकि इकतालीस हज़ार पाँच सौ बीस का जिसने एग्ज़ाम कराया था, जो कंपनी थी, वो उसको टेंडर मिला हुआ था, उसको सीधी सी बात है दोबारा से उसको पैसा वगैरह देके और उसी कंपनी को साथ के साथ ठेका दे दिया, तो ये काम हो गया। बल्कि बात करें यूपी सब इंस्पेक्टर की, अभी इसमें कोई कंपनी डिसाइड ही नहीं हुई है। ई टेंडर की बात आई थी सामने कि भाई जो एग्ज़ाम कराएगी आपकी यूपी सब इंस्पेक्टर की, जो यूपी सब इंस्पेक्टर की कंपनी एग्ज़ाम कराएगी उसका भी टेंडर भी जारी नहीं हुआ है। वो अलग बात है। देखो फॉर्म से इसका कोई मतलब नहीं है। और अभी आप सोचो कि अभी टेंडर भी नहीं मिला है कंपनी को तो फॉर्म कैसे आ जाएंगे। फॉर्म अलग चीज़ है, टेंडर अलग चीज़ है। फॉर्म भर्ती बोर्ड निकालता है, टेंडर एग्जाम वगैरह वो कराती है। तो जो टेंडर की बात है, टेंडर की प्रक्रिया है, ये सुनने में आ रही है अगस्त के फर्स्ट वीक में इसकी चल जाएगी। अब ये देखने वाली बात है कि इसमें कितना टाइम लगता है। फॉर्म आपके जुलाई के एंड में या जुलाई के मतलब 20 से, अगर आप देखो 16 तारीख है, अगर पूरा अगर निचोड़ देखे जाए, अगर पूरी सत्यता इसकी जानी जाए तो अंकित भाटी और अंकित सर की बात से मैं बिल्कुल सहमत हूँ। उन्होंने ये कहा है कि 20 से 30 जुलाई के बीच में फॉर्म आएंगे आएंगे रोजगार विद अंकित ने, और ये बात मैं भी कह रहा हूँ 100% आपके 20 से 30 जुलाई के अंदर फॉर्म आएंगे आएंगे। तो बात है इसकी एग्ज़ाम की कि इसका एग्ज़ाम कब तक होगा। तो देखो जो इसका एग्ज़ाम है, अगर इसकी ई टेंडर प्रक्रिया अगस्त के फर्स्ट वीक में चल जाती है, अगर अगस्त के फर्स्ट वीक में ये कंपनी की ई टेंडर प्रक्रिया चल जाती है तो ये आपका एग्ज़ाम अक्टूबर के एंड तक हो जाएगा, ठीक है ना। अक्टूबर के एंड तक आपको एडमिट कार्ड भी देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। एडमिट कार्ड मतलब अक्टूबर के एंड में एडमिट कार्ड आ जाएंगे, क्योंकि आपको पता है एक हफ्ते पहले कम से कम एडमिट कार्ड मिल जाते हैं और ऑनलाइन एग्ज़ाम में, और तीन से दो से तीन दिन पहले आपको कॉलेज का बता दिया जाता है। आपने तकरीबन तकरीबन जो आपके एसएससी सीएचएसएल के एग्ज़ाम हुए होंगे और कभी आपने सीजीएल का एग्ज़ाम दिया होगा, तो सेम प्रक्रिया इसमें अपनाई जाएगी, तो वो अलग बात है। बट अगर बात करूँ मैं इसकी कि भाई अगर ये आपकी ई टेंडर प्रक्रिया अगस्त के फर्स्ट वीक में ना होकर अगर सेकंड वीक तक चली गई, तो ये जो आपका एग्ज़ाम है ये नवंबर मिड तक भी खिंच खिंच सकता है, नवंबर मिड तक, ठीक है ना। पर जो आपका एग्ज़ाम है ये नवंबर में तो होना ही होना है, इसमें कोई दो राय नहीं है, नवंबर में तो आपका एग्ज़ाम होना ही होना है। तो बात अगर मेन देखें तो नवंबर के फर्स्ट वीक में या फिर नवंबर के सेकंड वीक में आपका जो है एग्ज़ाम यूपी सब इंस्पेक्टर का वो हो जाएगा। वो बस सबसे बड़ी समस्या इसी में यही है, अगर आपके ई टेंडर प्रक्रिया जो कंपनी है जो जिस अगर उसको टेंडर मिल जाता, ठेका मिल जाता, तो ये आपका एग्ज़ाम सितंबर में आराम से हो जाता, कोई रोकने वाला नहीं था। पर वही बात है, अभी ई टेंडर प्रक्रिया भी नहीं चालू हुई है इसकी। अभी पहले ई टेंडर जारी होगा, कंपनियों को बुलाया जाएगा और एक तरह से बिड लगाई जाएगी, बिड मतलब बोली लगाई जाएगी, और जो कंपनी मुना मुना मतलब जो वाजिब तरीके से पैसा मांगेंगे, मतलब कोई ज़्यादा महंगा भी ठेका नहीं देने वाली सरकार, जिसमें सरकार को भी फ़ायदा हो, कंपनी को फ़ायदा, मिडवल जहाँ तक उम्मीद है टीसीएस ही कर पाएगी इसको, टीसीएस ही, क्योंकि विप्रो थोड़ा ज़्यादा महंगा चार्ज करती है, आप आईबीपीएस में देखते ही होंगे और जितने भी आपके प्रीवियस एग्जाम हुए हैं, तो जहाँ तक है टीसीएस ही वैल्यूएबल है भर्ती बोर्ड को, टीसीएस ही एग्ज़ाम कराएगी। तो अगर ये अगस्त के फर्स्ट वीक में हो जाता है तो आपका जो है नवंबर के फर्स्ट वीक में आपको एग्ज़ाम हो जाएगा और अक्टूबर के एंड में इसके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। और अगर ये सेकंड वीक तक खिंचती है बात कि भाई चौदह से पंद्रह अगस्त तक भी खिंच जाती है बात कि भाई इसकी टेंडर प्रक्रिया चलने में, तो भैया फिर ये आपका नवंबर के फर्स्ट वीक में आपको एडमिट कार्ड मिलेगा और नवंबर के सेकंड वीक में वीक में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। ये हद से आपका नवंबर के थर्ड वीक तक भी खिंच सकता है, बट ये बात कंफर्म है कि आपका नवंबर में आपका एग्ज़ाम हो ही जाएगा। तो जो आपका टारगेट है, आज है जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर। आप अगर मेरी मानो ना तो नब्बे दिन का वो लेगो टारगेट। नब्बे दिन के अंदर अंदर आपको ये पूरा की पूरी प्रक्रिया, आपको जितना भी आपका सिलेबस है आपको रिवीजन करना है, ठीक है ना, आपको रिवीजन करना है और इसका पूरा का पूरा सिलेबस अगर किसी का ना हुआ हो तो नब्बे दिन का लेके चलो, ठीक है, नब्बे दिन का तो लेके लेके चलो। और अगर आपको दस से बीस दिन का टाइम और फालतू मिल जाए तो वो तो सोने पे सुहागा है। नब्बे दिन का आप अपना टारगेट लेके चलो आराम से। वैसे आपको एक सौ बीस दिन भी मिल सकते हैं, ठीक है, एक सौ बीस दिन भी मिल सकते हैं एग्ज़ाम के, वो डिपेंड करेगा सारा का सारा एग्ज़ाम कंडक्टेड एजेंसी के ऊपर। तो नवंबर के एंड तक आपका एग्ज़ाम सौ परसेंट हो जाएगा और अगर आपकी ई टेंडर प्रक्रिया अगस्त के फर्स्ट वीक में चलती है तो नवंबर के फर्स्ट वीक में आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। इन द एंड, जय हिंद, जय भारत।